दिपिका पाड़कोण रक्षे कुमार नज़र आएंगे एक साथ साजिद खान की अगली फिल्म में दिपिका की अलावा फिल्म में दो और हिरोईंस होंगी फिल्म को प्रिड्यूस कर रहे हैं साजिद नादियादवाला ये है हमारी स्टोरि नांबर थ्री दिपिका पादकोन और रक्षे कमार की जोड़ी लोगों को चान्नी चौक्ट चाइना के अलावा अब साजित खान की फिल्म में भी देखने को मिलेगी दिपिका और अक्षे के अलावा फिल्म में रुतेश देश मुक और दो अक्ट्रस भी एहम किरदारों में नज़राएंगी हालकि ये दोनों हीरोइंस कौन होंगी इसके बारे में अभी खुलासा नहीं हो पाया है फिल्म के प्रिड्यूसर साजिद नाडियारवाला का कहना है कि वो हमेशा अच्छे अक्टरस के साथ काम करने में बिलीव करते हैं हाली में इस फिल्म के सिलसले में डिरेक्टर साजिद खान दिपिका से बैंककॉक में मिले और उन्हें स्कृप्ट सुनाई दिपका को कहानी इतनी पसंद आई कि उन्हों ने इसके लिए फॉरन हामी भर दी हाला कि अभी इस फिल्म के फ्लोर पर जाने में थोड़ा वक्त है क्योंकि प्रिड्यूसर साजिद नार्यारवाला पहले अक्षय करीना स्टारर कमबक्त इश्क को पूरा करना चाते हैं वैसे भी फिल्म अभी कास्टिंग स्टेज पर ही है उन शांतियों में दिपका को डिरेक्ट करने वाली फारा खान हाला कि इस बात से तो खुश है कि साजिद की फिर्म में दिपका लीड रोल में होंगी मगर कहीं न कहीं शायद उन्हें ये दुख भी है कि ना तो साजिद ने और ना ही दिपका ने उन्हें इस बारे में कुछ बताया दिपिका तो वैसे भी आजकल बॉलिवूर्ड में चाही हुई है अब चाहे वो उनकी पर्सनल लाइफ को लेकर हो या फिर प्रोफेशनल लाइफ को लेकर जिस तरह के बैनर्स और प्रोजेक्स दिपिका साइन कर रही है उससे एक बात तो जाहर ही हो जाती है कि इंडस्ट्री चड़ते सूरज को ही सलाम करती है फॉर्योगेंद्र शर्मा, जूम, मुंबाई